Welcome dear students, C language की जो हमारे वीडियो सीरीज चरनल यह है, उसके अंदर हम array concept कर रहे हैं Last lecture में array से related कुछ discuss हमने कर लिया था, आज हम types of array के उपर बात करेंगे Array कितने type का होता है, पिछले lecture में जो discussion थी, या repeat करने के हमें जूत नहीं है, पिछले में आप देख लें अब आगे हम array के types के उपर discuss करेंगे, ठीक है, array जो होता है, वो हमें पता ही है, हमने लास्ट एक्चर में यह discuss किया था कि Homogeneous data element का जो collection होता है, वो आपका array कलाता है, multiple elements को एक जगे store करने के लिए, single variable में वो हम array का यूज करते हैं, जैसे कि a 10 लिया था, हमने उसमें 10 variable एक साथ होगे एक के अंदर ही, और उनमें 10 values अलग अलग हमने store करके देखी, अब हम उस concept को आगे बढ़ाते हैं, अब बात आते हैं हमारे types of array types of array, there are two types of array, एक अता है देख स्टुदेंट सिंगल दिमेंशनल array, एक अता है तौ दिमेंशनल array, या multi-dimensional array, अब ये single dimensional array क्या होता है, two dimensional array क्या होता है, हम उसके उपर discuss करेंगे, देखिए, एक सोटा से example लेते हैं, माल लीजिए, हम लोगन लिया integer a 10, clear, तो ये single dimensional array को represent करता है, mean, इसके अंदर जो हमारे पास space memory में जो हमें allocate होगा, a 0 location, a 1 location, up to a 9 location, तो ये हमारे पास memory location available हो गई, मतलए a 0 पे कोई value डाल लेंगे, माल लेजिए, हम 10 डाल देंगे, a 1 पे माल लेजिए, हम 20, a 3 पे 30, कुछ भी, a 9 पे हम माल लेजिए, डाल देते हैं, 100, to mean, इस dimension, single a column के रूप में, अगर हमारे पो data की locations available होती हैं, जिसके अंदर हम सिर्फ a की dimension में data store कर सकते हैं, वो आपका कौन सो होगा है, single dimensional array, अब two dimensional के अगर हम बात करें, इसके against, two dimensional, माल लेजिए, हमने लिया, a 3 और 3, ये, एक तो variable हमने ऐसे simple लिया, ये, ये single dimensional array है, वो memory allocation हो जाएगी, ये आपका क्या है, माल लेजिए, हमने लिया, integer, a 3, 3, ठीक है, ये हमने एक array declare किया, ये two dimensional array है, अब इसकी working क्या होगी, इसकी location कैसे allocate होएगी, देखिए, हमने लिया, integer, a, 3, and 3, semicolon, ये एक variable declare किया, ये two dimensional array है, इसकी memories कैसे allocation होएगी, देखिए, हमारे पास three row है, three columns, इस हिसाब से, three row and three column, ये first, first है, ये first, second, ये first, third, second, first, second, second, third, और आपका third, first, third, second, और third, third, mean, पहली row का पहला column, ठीक है, दूसरी row का पहला column, तीसरी row का पहला column, ठीक है, सेम ऐसे ही, पहली row का दूसरा column, पहली row का तीसरा column, फिर दूसरी row का पहला, दूसरी row का दूसरा column, और तीसरी row का तीसरा column, तो सेम ऐसे यह बन बन लोकेशन है first row, first column यह location है इसमें हम को इडाटा डाल सकते हैं जैसे दस फस्र्स्ट row, second column इसमें हम कोuser डाल सकते हैं मान लीजिये 20 तो इसमें two dimensional में इस प्रकार से वे प्लेट से memory जो है A1 A2 इन लोकेशन पर हमारा डाटा होगा A0 पर माल लेजे 10, 20 और 30 यह सिंगल डिमेंशनल का मेमरी सैट अप है और यह कौन से आपका? टू डिमेंशनल का टू डिमेंशनल में जो है हम 3 by 3 करते हैं तो हम रिपर्जेंट कर रहते हैं 3 row and 3 column तो 3 row and 3 column का setup यह पनेगा इसका पनेगा 9 values जो आप से run time input करवा ली जाएंगी तो यह आपका जो concept है वो क्या है? टू डिमेंशनल डिमेंशनल अपरे का है और यह जो आपका है वो क्या है? सिंगल डिमेंशनल डिमेंशनल अरे का है ठीक है? तो array हर language में होता है ठीक है same concept रहेगा तो इसको ध्यान से आप समझें देखिए यह single dimensional का और यह आपका होगया two dimensional का अब two dimensional array को practically कैसे implement करेंगे देखिए अब हम एक program design करते है two dimensional single dimensional का कल हमने implementation last video में कर लिया था देखिए include cunio.h अक्सर हम पीछे के जितने basic program में उनके अंदर यह discuss किया है पिछली series आप लगातार sequence में देखें तो आपको language के हर concept के बारे में पता चल जाएगा तो get ch carrier screen this is very basic statements जो आप हर program में write करते ही है clear wordman, clear screen and get ch यहाँ पर आप अपना program write करेंगे आपने एक integer declare किया है ठीक है integer a 3 and 3 comma एक variable ले लेंगे i एक ले लेंगे j row and column को represent करने के लिए दो variable dear student हमने लिए i और j ठीक है अब हमारे पास nine values डालने के लिए location है three row and three column के हिसाब से ठीक है ना three row and three column के हिसाब से हमारे पास जो है array हमने declare किया है अब mean हमारा मतलब यह है कि one one पे कोई value डाली जाएगी one two पे कोई value डाली जाएगी one three पे फिर two one पे two two पे और two three पे three one पे three two पे three three पे यह nine है three by three का set है तो यह three by three का set represent हो रहा है अब इसके लिए हम जो concept use करेंगे वो आपका है for loop nested for loop हम last videos में करके आएं nested for loop इसलिए कि आगे जाके हम इन concept को अच्छे से समझ पाएं हम यहां for loop के बारें डिस्कस नहीं करेंगे last videos को आप जरूर देख लें यहां पर देखिए nested for loop का use करके कैसे हम यह nine value three row and three column की हम access करवाते हैं run time read करवाते हैं देखिए printf हम एक message लिखेंगे enter values just एक message है अब एक message आ जाएगा enter values अब values केन तो करवाएंगे न हम जब भी value एंटर करेंगे तो वो कहीं store होएंगे हमें वो a33 में store करवानी है तो हम एक for loop लगाएंगे i की value जो है हमारी क्योंकि आपको पता है यह zero से start होता है i less than equal to two and i plus plus यह हमारा एक for loop है जो zero से दो तक चलता है मदलब zero एक और दो clear mean यह जो है i first को represent करेगा i से हम इसको denote कर रहें three row and three column अब उसके बाद हम इसके अंदर further nested for loop का use कर रहें for loop लगाएंगे j के हिसाब से j की value आप variable कुछ भी ले सकते हैं day student मैंने i और j लिया है कुछ भी a b ले लो x y ले लो जो भी है a हमने area के declare कर रखा है तो आप अलग लें ठीक है j की value zero j less than equal to two and j plus plus अब इनका मतलब क्या है हम एक एक चीज़ को ध्यान से समझेंगे यहां हम scanf करवा लेते हैं percentage d के साथ and a अब यहां पर हमें value scan करवानी है कौन सी i और j मतलब क्या है i और j का यहां पर यह अभी हम आपको समझाते हैं यह देखिए अब जो हमारा यह दो लूट लगे हैं इसके अंदर two dimensional matrix को या two dimensional array को read करवा जाए रहा है runtime input ली जाएगी nine values इस प्रकार से scan होगी कैसे working देखिए इसकी क्या है हमें पता है यह values क्या है यह values क्या है यह है मालो यह one ए तो यह one to three है यह two है तो यह one to three इसलिए double for loop लगाया कैसे i की value कितनी है zero यह zero रहेगी बट इसकी कितनी हो जाएगी zero one and two यह पूरा complete work करेगा क्योंगी nested for loop है तो mean इसकी zero होगी तो इसकी क्या होगी zero one or two मालो यह zero location है यह zero location की row है तो column zero one two clear इन location पे हमारे से data पूछ लेगा next time जब यह loop चलेगा तो i की value के अज़एगी one next पे आ गया तो next पे क्या है one one का zero one का two one का three आप यह जो है वो one से भी start कर सकते हैं उसे three आप ज़्यादा value ज़्यादा ले लें पर zero से करें ज़्यादा मत सोचें अभी वारे में अब देखिए उसके बाद क्या यह zero यह क्या है zero one and two next time यह कितना है one यह one है तो यह क्या है zero one two next time clear फिर one कि रोके इसाब से क्योंकि रो कितनी है zero है one है two है column क्या है zero है one है two है यह setup है three by three का तो वह अलग लग जो locations हैं वो वह हम access करना चाहते थे यहां पर तो अब जैसे देखिए आप इसके अंदर की tracing और समझते हैं यह I की very first initial जो इसकी tracing होगी तो कैसे यह work करेगा जैसे देखिए I की value कितनी है zero हम अंदर enter कर जाते हैं अंदर enter करते ही यह j की value कितनी है सबसे पहले zero है फिर one हो एगी फिर two हो पर सबसे पहले क्या है 0 ही है ना तो इसकी value 0 है और starting में इसकी 0 है तो 0, 0 location पे scan करवाएगा हमसे तो 0 और 0 पे 1st box में scan करवाएगा कोई value देंगे हम उसके बाद ये दुबारा चलेगा क्यों अभी ये 2 तक चलना है ना ये 0 है बट ये 0 फिर 1 और फिर 2 अब ये 1 पे चलेगा तो ये तो 0 रहेगा मलग ये तो 0 रो रहेगी पर column क्या होगा 1 तो उस second वाले पर data हमसे read करवा लेगा फिर एक बार फिर चलेगा तो ये क्या होगा ये 0 रहेगा पर ये क्या होगा 2 0 1 और 2 मलग 0 0 पे data पुछेगा 0 1 पे पुछेगा 0 2 पे पुछेगा 1st pass हो गया अब second time जब ये repeat होगा तो अब कौन सी row पे पहुँच गया i की value कितनी होगी 2 इसका वाला second row में आ गया अब ये क्या कर रहा है sorry 1 हो गया तो i की value कितनी होगी 1 अब ये तो 1 रहेगा आई तो अब ये j क्या होगा 0 1 2 इसका वाला 1 0 1 1 1 2 उन location पे data पूछ लेगा सेम ऐसे फिर ये repeat होगा उपर वाला loop तो इसकी value क्या हो जाएगी इस बाद 2 0 row पे हो गया 1 row पे हो गया आप कौन सी row आ रहे है आपकी 2 2 पे 0 2 0 पे data 2 1 पे data और 2 2 पे data हमसे पूछ लेगा इस हिसाब से इसकी nested for loop का जो concept हमने पीछे सीखा था उसी का implementation यहां पर हो रहा है तो 9 values को यहां हमारे से skin कर लेगा थोड़ा सा और बदाता हो इसको मैं अब जैसे देखे हमने array लिया है A3 3 clear अब हम access कर वा रहे है क्योंकि array आप 1 से start कर लें या 0 से ज़्यादा ले रखा आपने 3 ले रखा है तो जैसे देखिए आप इसकी जो matrix बनेगी वो कुछी इस परकार से बनेगी locations की 3 यह इसका मतलब कहां से start होता है यह 0 से start होता है तो 0, 1, 2 यह इसका मतलब है 0, 1, 2 और इसका मतलब भी क्या है 0, 1, 2 3 है ना यह 3 का मतलब 0 से start होता है तो यह है 0 यह 1 और यह 2 यह भी क्या है 0, 1 और 2 तो यह location कौन सी है dear student 0, 0 और यह location कौन सी है 0, 1 0 यह 0 है और यह 1 यह 0 और यह क्या है 2 अब यह यह 1, 0 और यह क्या है आपका 1, 1 और यह क्या है आपका 12 और यह क्या है 202122 यह लोकेशन से हैं क्लियर यही चीज अगर हम 11 के साफ से कर रहे होते तो में यह बात थोड़ी सी ध्यान से समझने आपको 123 123 पर 0 से स्टार्ट के इसलिए यह थोड़ा सा कॉंप्लेक्स लगता होगा आपको बाकी देख लोगे आप 11 इसलिए इसलिए नो फटो अलें से रहा हैं वह यह कुछ इससवाप से हो जाता यह मैं रोखार में यह ऊनकिया वह दाठा पूछे जो first loop है और second loop है वो row और column को represent करता है उनकी अलग-लग location को identify करता है इस हिसाब से हमसे ये nine values हो है वो क्या कर लेगा read कर लेगा अब nine values read करने के बाद उन्ही nine values को हमें print भी करवाना है सक्रीन पर तो print कराने के लिए भी वो ही अलग-लग location से data निकालना पड़ेगा तो दो for loop आपके printf के दुरान भी लगेंगे entered value are जो आपने values enter की हैं वो कौन सी हैं तो हम दो for loop से उनको print करवाएंगे देखिए ये message डाल दिया entered values are अब इसमें हम for loop लगाएंगे i की value जिस जिन location पर data डाला है उन्ही location से हम data निकालेंगे print करवाएंगे means ये एक for loop लगा हमारा रो के लिए फिर एक column के लिए जिस pattern में scan होगा data उसी pattern में जो है वो data print करवाना होगा हमारे को j की value 0 and j less than equal to 2 and j plus plus ओके ये code आप किसको साथ किसाथ इसलिए करवाए जा रहे हैं कि आप भी system पर करो तो आप लोगों को दिक्कत ना है आप printf कर दीजिए percentage d के साथ किसको a i और j को ताकि हर location का accessing यहाँ पर proper तरिक्के से हो सके इसलिए हमने दो for loop लगाए हैं अब थोड़ा सा ध्यान से और समझते हैं हम इस बात को very important basic program है two dimensional का एक बड़ समझ मा आ गया तो आगे कोई दिक्कत नहीं आ नहीं matrix addition subtraction multiplication division जो arithmetic operation होते हैं वो सारे c language में आप implement कर सकते हैं कैसे अब यह three by three matrix को हमने यह two dimensional array को हमने read करवा लिया ठीक है उन locations पे हमने क्या किया data जो है वो हमने enter करवाया scan करवाया ठीक है अब scan की location से जहां data हमने डाला उली location के data में print कराना है तो हमने दो for loop लगाए वो इस सेम तरीके के ताकि 00000000 location का data print हो 01 का print हो 02 का print हो next time चले फिर यह दवारा तो फिर 10 का print हो 01 का और 02 का print हो इस हिसाब से जैसे scanning होई है वैसे ही उनकी values को वो print करके दिखाए बट एक चीज और चाहते है हम 0000 का data access करे 01 का करे 02 का करे एक रोगा करने के बाद में next line होनी चाहिए print के दुरान तो यह हम इसमें क्या करेंगे एक printf डाल देंगे next line के लिए लूप चलने के बाद में आपका printf हो slash slash n जो next line का use है ठीक है और हर value के अंदर tab का print हो तो slash t का use हम कर रहे है ताकि tab space दे दे के print हो mean हम यह चाहते हैं कि matrix कि तरह nine values हो है वो हमारी print हो mean क्या है कि सबसे पहले 00 location का data print हो tab के साथ फिर tab देके फिर 01 का फिर 02 का फिर next line आजए फिर अगली बार चले फिर आपका 10 का 12 का और 12 का और 12 का प्रेंटो वीद टैप फिर क्या हो दे next line तो इस प्रकार से matrix की format में यह हो जाएगा हम इसको रन करके देखते एंटर वैल्यूज हम दालें 123 123 123 अब यह वैल्यूज डालने है डियर स्टूडट इसने यह से पूच्छा है सकेन अफ में देखको हमने डबल फॉर लूप लगाया अब उनको वो प्रिंट करवाएगा इस हिसाब से ठीक है देख लीजिए matrix के format में डाटा को उसने 9 वैल्यूज जो हमने डाली थी उन लोकेशन पे जो अलग लग थी उन्हीं को इसने क्या कर दिया प्रिंट करके दिखा दिया थोड़ी formatting और कर दी हमने इसके अंदर slash n और slash t की जिससे किया है कि proper format में ये matrix की रूप में आमारे सामने आ गया है इसमें slash n भी डाल देते हैं ताकि message के बाद next line हो तो थोड़ा और effective आज़े वैल्यू डालते है 1,2,3,1,2,3,1,2,3 देख लीजिए तो 9 values वो सकेन हुई डबल फॉर लूप से 9 values डबल फॉर लूप से स्वरी प्रिंट हुई और उसमें slash and slash t से एक format दे दिया तो इसको हम matrix भी बोल सकते हैं कि how to enter matrix using array in C language matrix को कैसे एंटर करवाएं और कैसे उसको प्रिंट कराएं तो matrix को इसने एंटर प्रिंट करवाया सकेन करवाया और उसको प्रिंट करके दिखाया तो यह आपका जो example है वो किस चीज का है two dimensional array का है थोड़ा सा ध्यान से आप इसको मैं दोबारा थोड़ा ठ्रेस कर देता हूं clear screen two dimensional array declare किया i और j row column के लिए लिया पहले उनको scan करवाया उनकी nine locations को double for loop से क्योंकि row and column का इसाब रहेगा इसमें फिर उनी को ही फिर हमने क्या किया जो values डाली है उनको print करवाया है ठीक है but slash and slash tick का use करके ताकि next line आई तीन values के बाद और उनके बीच में टैडिंग भी हो तो slash and slash tick का हम इसके लिए यूज करते हैं तो dear student यह हमारा concept सा two dimensional array कैसे implement करते हैं ठीक है thank you very much dear student आप इसको practically करके देखें कोई दिक्कत हो तो बताएं thank you very much जै हिंद जै भारत